नमस्कार दोस्तों, आपका इस वीडियो में स्वागत है। और आज हम लोग जानने वाले हैं rescue kit के बारे में कि rescue kit क्या होता है और इसका यूज हम कैसे करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, जब भी हम हाइट पे काम करते हैं तो हमेशा चांस रहता है कि कोई आदमी सेफ्टी बेल्ट में लटक जाए या ऊपर में फंस जाए और वह अपने आप नीचे नहीं उतर पाए। देखिए, rescue और इवैक्यूएशन दो चीज़ होता है। rescue में हम लोग क्या करते हैं, कोई आदमी अपने आप वो नीचे उतरने के लिए या बाहर निकल नहीं निकल सकता है, तो इसके लिए हमें एक सहारा देना होता है उसको, और हम लोग सहारा दे के उस आदमी को नीचे उतारते हैं। तो उसके लिए हम लोग rescue kit का यूज़ करते हैं। जबकि इवैक्यूएशन में क्या होता है कि हम बोल दिए कि भाई देखो आग लग गया, तो वो आदमी अपने से बाहर निकल आता है। जबकि rescue में क्या होता है कि किसी आदमी को जाके बचाना पड़ता है, उसको उतारना पड़ता है। तो आप मान लीजिए कि कोई हाइट पे काम कर रहा है बहुत ऊपर में, और ऊपर में वो एक्सीडेंट होने के चलते या किसी कारण बस वो लटक गया और सेफ्टी बेल्ट में या ऐसे वहाँ पे बैठा हुआ है, तो उस आदमी को नीचे लाने के लिए कोई ना कोई तो इक्विपमेंट चाहिए। जैसे छोटा दूरी है तो हम लोग सीढ़ी का यूज़ करते हैं, लेकिन अगर बहुत हाइट हो गया तो हमें rescue kit का यूज़ करना पड़ेगा। तो rescue kit का जब हम लोग यूज़ करते हैं तो rescue kit का इक्विपमेंट होते हैं, तो उसको चलाने के लिए हमको आना चाहिए, कैसे यूज़ करना है उसको हमको पता होना चाहिए। तो आज हम लोग इस वीडियो में वही जानने वाले हैं rescue kit के बारे में। तो rescue kit में ये कुछ कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं ये फॉल अरेस्टर है और ये rescue kit का एक पार्ट है। और आप देख रहे हैं ये भी एक इक्विपमेंट है, ये एंकर सीलिंग है, ये भी rescue kit का ही इक्विपमेंट है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये डबल हुक जो है लेनियार्ड है, इसका भी यूज़ करते हैं। आप ये देख रहे हैं कि डिसेंडर है, हम लोग इसका यूज़ करते हैं। ये कैराबिनर है, इसका भी हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये सारा चीज़ है जो कि आप देख रहे हैं, ये एक सेफ्टी हार्नेस है, फुल बॉडी हार्नेस है जो कि उस हुक के साथ यूज़ करते हैं। और ये भी स्पेशली डिज़ाइन है जिसमें कि हम ज़्यादा लोड लेके और आदमी को उतरते हैं ऊपर से नीचे तक। और ये जो है आप एसेंडर डिसेंडर यूज़ करने की, डिसेंडर को यूज़ करने के लिए ये रस्सी है जिसके सहारे हम किसी आदमी को लेके धीरे धीरे उतरते हैं। और एक रस्सी और भी होती है जो हमारे पास नहीं है, बट आप समझ जाइए कि इसी मोटाई की होती है, जिसमें हम लोग ये हार्नेस लगाते हैं। ये हमारा हार्नेस नहीं, सॉरी, फॉल अरेस्टर लगाते हैं और जिसमें हम लोग प्रोटेक्शन मिलता है। तो ये तो कुछ इक्विपमेंट्स का नाम हो गया। तो सबसे पहले हमें इनको डिटेल्स में जानना पड़ेगा कि हम लोग किसका कब यूज़ करते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं ये फॉल अरेस्टर के बारे में। हम जानते हैं ये फॉल अरेस्टर जो है, आप देख रहे हैं कि ये कौन सी कंपनी का है, ये उद्योगी कंपनी का है। ये एक फॉल अरेस्टर है जो कि हम लोग ऊपर जब चढ़ते हैं, जब कहीं एंकर करने का जगह नहीं रहता, हमको फास्ट ऊपर जाना है, फास्ट नीचे आना है। जैसे आप देखे होंगे मोबाइल टावर पे जब काम करते हैं, ट्रांसमिशन लाइन पे काम करते हैं, या लंबे लंबे खंभे पे जब काम करते हैं, या हमें खंभों पे चलने की आवश्यकता होती है, तो हम लोग इस फॉल अरेस्टर का यूज़ करते हैं। तो ये फॉल अरेस्टर जो है ना, इसमें रस्सी लगता है, आप देख रहे हैं ना, ये होल है। तो आप इसका जो जो यहाँ पे डायमेंशन दिया होगा उसी के अनुसार रस्सी यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसमें लिखा है कि 12.7 mm से 14 mm के बीच में अगर कोई भी रस्सी है तो उसके लिए ये अच्छा काम करेगा, अदरवाइज़ ये पूरी तरह से अच्छा काम नहीं करेगा। तो आप आप जो है इसी के अनुसार आप रस्सी यूज़ करना है। जैसे कि मैं बताया, ये जो डायमीटर है लगभग आप थर्टीन एम एम होगा, सॉरी फोर्टीन एम एम होगा। तो ये जो है हमको लगता है कि ये इसके लिए परफेक्ट है, बट इसके लिए स्पेशल रस्सी भी आती है, आप जो रिकमेंडेड रस्सी है वही यूज़ करें तभी अच्छे से काम होगा। तो ये जो है आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये है और इसमें जो है कैराबिनर लगा हुआ है जिसमें हम लोग ये चीज़ को फंसाने के लिए यूज़ करते हैं। तो ये होता है कि जब हम कभी अचानक से फॉल हो जाए ना तो ये हमें रोक लेगा। तो ये एक डिवाइस हो गया। उसके बाद जो है आपको ये देख रहे हैं एसेंडर और डिसेंडर, मतलब कि ये क्या है, ये भी आप देख रहे हैं कि यहाँ पे उद्योगिक कंपनी का है और यहाँ पे आप इसको रस्सी में लगाएंगे और लगाने के बाद ये चीज़ आप धीरे धीरे जैसे ही आप या तो दबाएंगे या इसको आप ऊपर छोड़ेंगे तो लॉक हो जाएगा। जबकि ये मिड में जब रहेगा ना तो रस्सी इस पर चलेगा और आदमी धीरे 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 उतरेगा। हम ऊपर से जब हम नीचे आते हैं ना तो अचानक से हमारा फॉल होता है, क्योंकि धरती अपने तरफ खींचती है, उसमें ग्रेविटी है। तो हम जो है हम लोग इसका यूज़ करने से क्या होता है कि हम धीरे धीरे ऊपर से नीचे आते हैं। उसके बाद जो है ये हमारा सीलिंग है, जो कि हम लोग क्या करते हैं ऊपर में हम लोग कहीं पे एंकर करने के लिए इसका यूज़ करते हैं और हम लोग जस्ट इसको इसमें फंसा के और कहीं भी हम लोग बांध देते हैं, जैसे कि आप इसको देख पा रहे हैं। और हम लोग इसमें ये फंसा के और हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे कहीं भी एंकर कर देंगे और हम लोग वहाँ पे लटक सकते हैं। तो सबका स्ट्रेंथ है, कौन कितना वज़न ले सकता है, क्योंकि हमें स्ट्रेंथ पता नहीं रहेगा तो हमें ये मालूम नहीं चलेगा कि उस पर कितने लोग कितने वज़न ले सकता है। तो अगर मैं स्ट्रेंथ की बात करूं तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है इस एंकर सीलिंग का, इसमें स्ट्रेंथ आपको एक तो 1.2 मीटर की इसकी लंबाई है और इसका स्ट्रेंथ जो है यहाँ पे दिया हुआ है वो है 18 किलो न्यूटन, यानी कि एक आदमी का अगर मान लीजिए 100 के जी का अगर वज़न है तो वो लगभग थाउजेंड जो है उसका न्यूटन जो है वेट होता है। तो ये क्या है, वन थाउजेंड मतलब वन किलो न्यूटन, यानी कि वन किलो न्यूटन वेट होता है उसका, जबकि ये 18 किलो न्यूटन इसका स्ट्रेंथ है। तो मतलब कि ब्रेकिंग स्ट्रेंथ कह सकते हैं। तो मतलब 18 गुना ज़्यादा जो है ये हमारा फैक्टर ऑफ सेफ्टी देता है। और अगर हम दो आदमी लटक जाए तो आप समझ रही है कि फिर भी नौ गुना ज़्यादा देगा। तो तो ये जो है हमारा दो आदमी को आराम से लेके, दो आदमी का एक जो रेस्क्यू करने जा रहा है और एक जो आदमी विक्टिम है जिसको हम लेके उतर रहे हैं, आसानी से उसको लेके उतर सकते हैं और सेफली लेके उतर सकते हैं, माने कहीं एंकर करके इसमें लटक सकते हैं। तो हमें ये चीज़ भी बहुत ज़रूरी है कि हमें मालूम हो कि उसका स्ट्रेंथ कितना है।
उस प्रकार भी इसका भी कुछ आप देख रहे हैं कि इसका भी कुछ स्ट्रेंथ होगा। तो यहाँ भी इसमें आप देख रहे हैं कि जो ब्रेकिंग स्ट्रेंथ है ना इसका, वो है आपका छः हज़ार पाउंड। छः हज़ार पाउंड का मतलब एक पाउंड जो है आपका लगभग साढ़े चार सौ ग्राम का होता है। तो अगर इसका आधा करें छः हज़ार का तो लगभग तीन हज़ार तीन हज़ार थोड़ा सा कम करें, लगभग पच्चीस सौ, यानी कि पच्चीस सौ के जी अगर ये वेट ले सकता है। तो पच्चीस सौ के के जी में ये क्या है, इसका ब्रेकिंग स्ट्रेंथ है। स्ट्रेंथ भी आप जानते हैं कि ये ब्रेकिंग कहने का मतलब ये है कि इतना वजन देने पे ये टूट जाएगा। तो अगर हम दो आदमी का वजन कितना हो जाएगा, दो आदमी अगर एक आदमी का सौ के जी रखें तो दो आदमी का मिलकर कितना होगा, हंड्रेड होगा। तो हंड्रेड में है, लेकिन फिर भी ये पच्चीस सौ किलो ले ले रहा है, यानी कि बारह गुना ज़्यादा हमें सेफ्टी देगा अगर हम दो आदमी को, मतलब एक आदमी को लेके हम उतर रहे हैं। तो आप देख रहे हैं ना कि ये काफ़ी मतलब कि सेफ़ बनाया गया है, क्योंकि हम लोग मैन पावर को हैंडल करते हैं इसमें, तो इसलिए ये अच्छा है। और उसके अनुसार ही आप देख रहे हैं ना, ये सेफ्टी बेल्ट का भी डिज़ाइन उस तरह से है कि हम अगर किसी ले किसी को लेके अगर लटक भी जाए ना, तो क्या होगा कि ये मतलब कि इसमें देखिए कितने यहाँ पे शॉक एब्जॉर्बर, मतलब कि ये यहाँ पे स्पॉन्ज टाइप का दिया हुआ है। आपको कहीं भी जो है ना आपके शरीर में थोड़ा सा भी जर्क नहीं लगेगा और आपका कहीं भी कटेगा छीलेगा नहीं। ये उस तरह से डिज़ाइन किया गया rescue kit. जबकि आप देखेंगे जो नॉर्मल सेफ्टी बेल्ट होता है ना, वो इतना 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 मतलब कि अच्छा से डिज़ाइन नहीं होता है, और इतना वो इसमें इस तरह से जितने इसमें मुलायम चीज़ें दी हुई हैं वो चीज़ें उसमें नहीं रहती हैं। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ ज़्यादा अच्छा है हम लोगों के लिए कि अगर हम, हम किसी को लेकर उतर रहे हैं तो हमें पता भी नहीं चलेगा कि हमारे बॉडी पे जो लोड होगा ना वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा और कहीं भी हमारा एक पोर्शन पे लोड ज़्यादा नहीं आएगा। तो ये rescue kit उसी के लिए डिज़ाइन किया गया और इसका भी जो स्ट्रेंथ होगा ना उसी के अनुसार होगा। इसमें स्ट्रेंथ की कोई पट्टी तो नहीं दी हुई है, बट आप इसमें जो I S code दिया है, ई एन कोड दिया हुआ है, उसके अनुसार आप इसका पता कर सकते हैं कि इसका ब्रेकिंग स्ट्रेंथ क्या होगा। क्योंकि इसमें आप देख रहे हैं ना, इसमें स्टैंडर्ड जो जिस स्टैंडर्ड पर ये बना है उस स्टैंडर्ड के अनुसार इसका पता कर सकते हैं क्या ब्रेकिंग स्ट्रेंथ है। तो लेकिन ये जो है आपको उसके अनुसार स्ट्रेंथ देगा। और ये जो आप रस्सी देख रहे हैं, ये रस्सी भी आपको इसके चलने के लिए ही बनाया है उस कंपनी ने, जो एसेंडर डिसेंडर है उसको चलने के लिए ही बनाया है, इसको चलने के लिए। और ये जो रस्सी है वो आपका बारह एम एम का रोप है, ये बारह एम एम का जो इस पे लिखा हुआ है, और <clears throat> उसी के अनुसार है। इसमें सी कन्फॉर्मिटी है, उसके अनुसार भी आप इसका पता कर सकते हैं। ये जो इसके रोप है ये इसके इसके चलने के लिए ही बनाया गया है और इसी का इसी पे ये चलेगा। तो ये रस्सी चूँकि सेम कंपनी ने दिया हुआ है और तो ये इसके लिए परफेक्ट है। तो ये हम यूज़ करते हैं ऊपर से नीचे आने के लिए। तो लगभग सारे चीज़ों के बारे में तो हमने आपको बता दिया, लेकिन कैसे इसको यूज़ करना है ये मैं आपको नहीं बताया। तो इस चीज़ को कैसे यूज़ करना है मैं आपको एक डेमो दिखाऊंगा अभी जस्ट। तो आइए डेमो देखते हैं।
ये आप आप जानते हैं कि सबसे पहले ये एंकर सीलिंग है। सपोज एक आदमी ऊपर में फंस गया है और उसको हमको नीचे लाना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, उसके पास जाएंगे और अपना एंकर बनाएंगे, मतलब उसमें लटकने के लिए। तो सबसे पहले ये एंकर सीलिंग है वहाँ पे लगाएंगे। तो मान लेते हैं कि एक आदमी ऊपर में फंसा हुआ है और हमें ऊपर चढ़ के वहाँ पे उससे लटकना है और उस आदमी को लेके उतरना है। मैं यहाँ पे ऊपर चढ़ के नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे उस तरह का जगह नहीं है, बट मैं आपको एक डेमो दिखा दूंगा जिसमें कि आपको पता चल जाएगा। तो आप उसको ऊपर फंसाइए और ये फंसाने के बाद ये आपको ये रस्सी जो है, जो आपका डिसेंडिंग के लिए रस्सी जो बना हुआ है, ये रस्सी हम उसमें एंकर करेंगे क्योंकि इसी के सहारे तो हम किसी को लेके उतरेंगे। तो हम जो है ये चीज़ वहाँ पे एंकर करेंगे इसमें, तो हम इसमें एंकर कर रहे हैं। अब एक रस्सी है, चूँकि हम क्या है कि जब भी हम सेफ्टी की बात करते हैं ना, तो हम एक लेयर सेफ्टी की बात नहीं करते हैं, दो लेयर की बात करते हैं या दो से ज़्यादा लेयर की, क्योंकि एक लेयर एक लेयर अगर फेल हुआ ना तो हम दूसरे लेयर पे भरोसा कर सकते हैं। जैसे कि एक एक रस्सी ये टूट गया ना तो हम दूसरे रस्सी हमको रोक लेगा। तो इसके लिए ये सेम रस्सी तो हम उसमें यूज़ नहीं करते हैं, बट उसका एक फाल एस्टर का भी रस्सी जो है हम लोग यूज़ करते हैं। तो मान लेते हैं ये फाल एस्टर की रस्सी है और ये चौदह एम एम की है, जबकि ये चौदह एम एम की नहीं है, लेकिन डेमो के लिए आपको दिखा रहे हैं। तो हमने एक और जो है, एक और हम ये लेंगे, बेल्ट लेंगे, अलग जगहों पे एंकर कर रहे हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है कि मान लीजिए कि कभी कहीं ये फेल हो गया, ये एंकर फेल हो गया, तो दूसरा वाला तो अलग एंकर है तो वो हमें तो रोक लेगा ना। इसके लिए हम लोग दो अलग अलग जगहों पे एंकर करेंगे। आप थोड़ा सा दूरी कर लो, अगर दो अलग अलग पिलर है ना तो दो अलग अलग पिलर में करेंगे, एक पिलर में नहीं करेंगे, क्योंकि एक पिलर फेल हो गया तो दूसरा रोक लेगा। तो इसलिए हमें थोड़ी सूझबूझ से काम करनी होती है। और हमने ये दूसरा एंकर किया वहाँ पे, और इस तरह से क्या है कि ये अब रेडी है हम वहाँ पे किसी को लेके उतरने के लिए। तो अब उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, बेल्ट पहनना पड़ेगा, सेफ्टी बेल्ट ये जो दिया हुआ है। तो ऊपर जाने के लिए हमको बेल्ट भी पहनना पड़ता है, तो ये हमको ये बेल्ट पहनना पड़ेगा। थोड़ा हेल्प करो पहनने में।
पहनेंगे।
हम्म। के रेडी हूँ यहाँ पे और अब मैं रेस्क्यू करने के लिए तैयार हूँ। और कभी भी अधूरा ज्ञान हो तो, मतलब पूरा ज्ञान ना हो तो रेस्क्यू करने नहीं जाए, मैं चाहिए, बट आप कोई स्पेशलिस्ट आपको रिकमेंड कर रहा है या मैन्युफैक्चरर जैसे आपको ट्रेनिंग दे रहा है, उसके अनुसार ही इसको यूज़ करें ताकि आप बेहतर कर पाए। तो ये जो है हम लोग और अभी ये रेडी है, यहाँ पे आप देख रहे हैं। और मैंने एक आदमी यहाँ पे फंसा हुआ है और उसको लेके उतरना है, तो मैंने ऊपर गया और ऊपर जब जाएंगे तो हम, क्योंकि हमारे पास सेफ्टी बेल्ट हम फंसा फंसा के एंकर करके जाएंगे, तो हमारे पास अलग से वो एंकर भी है, आप देख रहे हैं यहाँ पे। ये एंकर भी इसमें जस्ट ये सेफ्टी बेल्ट ही है। तो आप जानते ही हैं कि जब हम हाइट पे जाते हैं तो हमें बेल्ट लगाना है, सेफ्टी बेल्ट लगाना है। तो हमें सेफ्टी बेल्ट जो लगाना है, पीछे फंसाओ इसको, जो हमें सेफ्टी बेल्ट लगाना है तो उसमें तो डबल, उसमें ये डबल हुक तो होना ही चाहिए, क्योंकि डबल हुक नहीं रहेगा तो सेफ्टी बेल्ट का क्या मतलब। तो हम जब जाएंगे तो ये सारे चीज़ें जो क्या होता है ना, बैग में होता है, हम पीठ बैग पे ले लेते हैं और ये ऊपर ऐसे लगा लगा के हम जाते हैं। और जाने के बाद वहाँ पे हम चाहें तो इसको अलग भी कर सकते हैं, यहाँ पे अलग करने का ऑप्शन है। और अदरवाइज़ जो है हम इसको यहाँ भी चाहें, हम चाहें तो यहाँ भी हम लोग इसको फंसा सकते हैं, या एज़ पर हम इसको ऐसे भी रख सकते हैं। अब हमें मान लीजिए कि किसी को लेके उतरना है, तो ये टेंडिंग के लिए है, है ना, तो हमें इसमें फंसाना पड़ेगा। तो आइए पहले मैं ये करता हूँ, इसको हटा देता हूँ। मैंने ऊपर चला गया, अब इसकी ज़रूरत नहीं है, ये निकाल दो। <clears throat> यहाँ पे ये जो दिया हुआ है, यहाँ पे फिगर दिया हुआ है, हमको इसी के अनुसार लगाना होगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये फिगर दिया हुआ है, तो हमें इस गाइड के अनुसार, अदर अदरवाइज़ हमारे पास ट्रेनिंग है तो अलग बात है, बट इसमें भी दिया हुआ है कि ये इसको लगाना कैसे है। तो आप देख रहे हैं कि ये दिया हुआ है रस्सी ऐसे यहाँ घुसाना है, मतलब ऐसे घुसाना है इस साइड से, आप देख रहे हैं ना, ये ऐसे घुसाना है, जिधर ये है ना उधर से ही घुसाना है, और घुसाने के बाद फिर यहाँ पे इसमें ला के फंसाना है, ऐसा है। तो हम भी वैसे ही करेंगे, क्योंकि अगर वैसे नहीं करेंगे ना तो ये काम नहीं करेगा। तो हमको आप देख रहे हैं कि जैसे इसमें दिया है कि इधर से ही घुसाना है, तो हमको इधर से ही घुसाना है। तो घुसाने के लिए हमको ये उठाना पड़ेगा और इसको डाउन करना पड़ेगा, है ना, आप देख रहे हैं। और इसको हम ऐसे घुसाएंगे और घुसाने के बाद आ, हम लोग इसको ऐसे घुसाएंगे, है ना, आप देख रहे हैं घुस जा रहा है। और घुसने के बाद आप देख रहे हैं कि ये रस्सी ऐसा बन रहा है ना, तो यहाँ पे फंसाने के लिए ग्रिप बना हुआ है, इस ग्रिप में हम इसको फंसा देंगे। और फंसाने के बाद जो है हम इसको, इस चीज़ को जो है ना, इस पोर्शन को फंसाने के बाद हम दबा देंगे, ठीक है ना। अब ये क्या हो गया, तैयार है, आप देख रहे हैं ना, ये तैयार है। तो एक काम करते हैं, क्योंकि हमने नीचे लगा दिया, इसको और ऊपर कर देते हैं हम लोग, और ऊपर कर देते हैं ताकि आपको थोड़ा आइडिया मिलेगा।
तो मैं आपके आइडिया के लिए इसको ऊपर कर दिया। अब ये ज़्यादा हाइट में मैं नहीं जा रहा हूँ। अब ये आप देख रहे हैं फंसाने के लिए जगह है, तो हम इसको क्या करेंगे ना, यहाँ पे फंसा देंगे, इसमें ला के फंसा देंगे। और मैं फंसा नहीं रहा हूँ, और यहाँ पे हम मैं फंस जाऊँगा और मैं ये लटक जाऊँगा। आप देख रहे हैं ना, मैं ये लटक जाऊँगा, ठीक है। आप देख रहे हैं ना, ये लटकने के बाद भी ये नहीं निकल रहा है। लेकिन जब नीचे आना होगा ना, अगर नीचे आना होगा तो हम लोग ये केवल क्या करेंगे, इसको दबाएंगे तब भी नीचे आएंगे, या इसको जब ऐसे खोलेंगे तब भी नीचे आएंगे। जैसे देखिए मैं ये लटक रहा हूँ और जैसे ही इसको दबा रहा हूँ ये नीचे की तरफ आएगा। देखिए, ये देखिए, ये नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है ना। ये देखिए, ये देखिए नीचे की तरफ आ रहा है। लेकिन जब छोड़ देंगे तो ये लॉक हो जा रहा है, मतलब अगर आदमी कोई छोड़ दिया तो ये लॉक हो गया, नीचे नहीं आएगा। इसको दबा के रखेगा ना तब भी खींचेगा, तब भी ये नीचे आता है। लेकिन अगर इसको चलाते रहेंगे ना तब भी ये आएगा। आप देखो ये नीचे आ रहा है। तो ये है, इसको डिसेंडर बोलते हैं, नीचे आने के लिए यूज़ करते हैं। और इसमें जो है ना, हम अपना ये यहाँ पे, अभी आप इसको देख लीजिए, हम अपना वेट और जो आदमी जिसको हम नीचे लेके आ रहे हैं दोनों का यहाँ पे फंसा देंगे। और फंसाने के बाद हम वो आदमी लटका रहेगा यहाँ पे नीचे और हम उसको लेके नीचे आएंगे। आप देख रहे हैं ना यहाँ पे, ये देखिए मैं लटक गया हूँ और इसको धीरे धीरे दबाने से ये नीचे नीचे आ रहा है, आप देख रहे हैं। तो इस तरह से आया जाता है। तो ये है, आपको मैंने इसका स्ट्रेंथ आपको बता ही दिया कि ये आप दो आदमी के लिए परफेक्टली है, मतलब ये कई गुना ज़्यादा है उससे, लेकिन दो आदमी तो आसानी से आप, दो आदमी मतलब आप और एक विक्टिम जिसको दिक्कत हुई है उसको लेके नीचे आ सकते हैं। अब बात आ गई कि एक और हमको ये लेना है, एक और हमको साइड में डबल सेफ्टी लेना है, तो इसके लिए हमको फॉल अरेस्टर लगाना पड़ेगा। तो ये फॉल अरेस्टर है और मैं थोड़ा सा आपको पहले तो इसको ऊपर कर दूं। ऊपर करने के लिए इसको, इसको मैं ऊपर लेता हूँ, ठीक है, और इसको मैं खींच के, तो ये हमारा रेडी है। और ये हम एक और प्रोटेक्शन लेंगे इसमें, मतलब कि ये, तो अब ये देखिए लगाने का तरीका क्या है ना कि आप इसमें देखना एक एरो का डायरेक्शन है, यहाँ पे देखो एरो है ना, ये एरो है, और आप अगर इधर बाहर साइड में देखोगे तो इधर भी एक एरो मिलेगा, ये एरो है, ये एरो ऊपर रहेगा ना तभी लॉक होगा, अदरवाइज लॉक नहीं होगा। देखो ये एरो ऊपर है तो लॉक हो रहा है, अगर मैं उल्टा लगाना चाहूँ ना और अगर ये लॉक करना चाहूँ तो देखिए नहीं हो रहा है। तो इसको ऐसे डिज़ाइन किया गया है ना, ये भी डबल सेफ्टी के लिए डिज़ाइन किया गया कि कोई आदमी गलती लगा से लगाना चाहे तो नहीं लगेगा। इसको जब एरो ऊपर करेंगे और तब ही करेंगे तब लॉक हो रहा है। तो हमको ये रस्सी थोड़ी पतली है, ये इसके लिए रिकमेंड नहीं है, आप गलत मत समझिएगा। इसके लिए फोर्टीन एम एम का रोप जो है होता है और मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं नहीं लगा रहा हूँ। तो यहाँ पे अब इसको लॉक करेंगे, और ये लॉक करने के बाद ये थ्रेडिंग सिस्टम है, ऐसा लॉक करके और फिर ये डाउन कर देंगे। अब ये इसके लिए तैयार है। अब आप देखिए, इसको अगर ऊपर जाए तो जा रहा है, नीचे आए तो आ रहा है, ऊपर जाए तो जा रहा है, धीरे धीरे नीचे आए तो आ रहा है। लेकिन अगर अचानक से अगर हम इसमें लटक जाए ना तो ये देखिए लॉक हो जा रहा है। ये रस्सी पतली है थोड़ी, लेकिन फिर भी ये अच्छे से लॉक काम कर रहा है, देख रहे हैं ना। लेकिन ये रिकमेंडेड नहीं है। ये देखिए आप, मैं इस पर अगर लटक भी जाऊँ ना, ये देखिए लटक भी जाऊँ ना, तो ये मतलब कि नीचे नहीं आ रहा है, मतलब कि ये परफेक्ट काम कर रहा है। ये फॉल अरेस्टर हम अगर मैं गिरूँ तो ये हमें यहाँ पे लॉक कर लेगा, इसलिए हम लोग इसको भी लेके चलते हैं डबल। अभी आप देखिए धीरे धीरे जाएंगे ना तो ये कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन जैसे ही फास्ट गिरेंगे ना ये लॉक कर लेगा। तो इसको भी हम लोग क्या करेंगे ना, इसको भी हम लोग यहाँ पे और यहाँ पे फंसा लेंगे, है ना, यहाँ पे फंसा लेंगे और इसको भी लॉक कर देंगे। अब आप देखिए हम डबल लेयर का प्रोटेक्शन हमने ले लिया है। अब दो लेयर मतलब कि हाँ, अगर ये टूट किसी कारण बस टूटता है तो ये हमें बचाएगा, ये टूटता है ये बचाएगा, मतलब कि हमें डबल सेफ्टी। तो इसीलिए खासकर जब हम रेस्क्यू वगैरह करते हैं ना, तो खासकर जब आदमी की बात होती है ना, किसी सामान की नहीं बोल रहा हूँ, किसी आदमी की बात होती है ना, तो वहाँ पे सेफ्टी थोड़ा ज़्यादा इंश्योर होता है, क्योंकि हम लोग किसी भी की लाइफ को ज़्यादा हम लोग अहमियत देते हैं, उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं कंपेयर टू मटेरियल, क्योंकि मटेरियल डैमेज होगा तो फिर उसको हम लोग दूसरा खरीद लेंगे, दूसरा ला लेंगे, लेकिन एक आदमी की जान चली गई ना तो हम लोग उसको रिकवर नहीं कर पाएंगे और उसकी भरपाई भी आप नहीं कर पाएंगे, उसके परिवार वाले की भरपा नहीं, भरपाई नहीं कर पाएंगे। और ये पूरे जो कानूनी कार्रवाई आपके कंपनी पे होगी, आपके ऊपर होगी, वो तो होगी ही, लेकिन साथ में ये मतलब कि काफ़ी मोरली भी सारे लोगों का मोरल डाउन हो जाता है और कोई एक्सीडेंट होने पे, और आप भी नहीं चाहेंगे कि किसी आपके चलते किसी का एक्सीडेंट हो। तो ये है जो है हम लोगों ने देखा कि हम लोग rescue kit में कैसे यूज़ करेंगे और कैसे हम किसी आदमी को लेके उतरेंगे, और मैंने इसके बारे में बताया कि ये कितना लोड ले सकता है और इसका स्पेसिफिकेशन बताया कि कितने एमएम का रोप चाहिए और कैसे यूज़ करना है। तो I hope कि आपको ये rescue kit का डेमो काफ़ी अच्छा लगा होगा। ये केवल, ये वीडियो केवल नॉलेज के लिए है। आपको जब भी यूज़ करना है तो पहले पूरा नॉलेज लीजिए और आप प्रैक्टिस कीजिए, और आपको जब कॉन्फिडेंस आ जाए तभी आप किसी को रेस्क्यू करने जाइए, अदरवाइज़ आप अपना जीवन भी खतरे में डालेंगे, उसका तो डालेंगे ही। तो इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।